हाय दोस्तों, तो आज बात करते हैं Assistant Defence Estates Officer की Job profile को लेकर। देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोगों ने पूछा था मेरे से कि Assistant Defence Estates Officer की Job profile क्या होती है, क्या काम करना पड़ता है। तो देखिए, इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे और ये बात मानिए कि ये, ये वीडियो देखने के बाद आपको बिल्कुल क्लैरिफ-, क्लैरिटी आ जाएगी अपने दिमाग में कि ये जॉब कैसी है, क्या है, सब कुछ, promotion क्या है, सब कुछ मैं आपको इसमें बता दूँगा। और देखिए, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि देखिए अभी यूपीएससी ने एक रिक्रूटमेंट किया है Assistant Defence Estates Officer की रैंक के बंदों के लिए। तो उसमें क्या है कि छः नए वैकेंसीज निकली थी, तो छः नए ऑफिसर्स इस डिपार्टमेंट में आएँगे। तो देखिए, जो लोग आप में से मतलब इस डिपार्टमेंट में हैं या आगे जो इस डिपार्टमेंट को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए भी एक मोटिवेटिंग चीज़ है ये कि आफ्टर ऑल ये Job profile है कैसी। तो देखिए, स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात, ये एक ग्रुप बी गेस्टेड ऑफिसर की जॉब है। आप मान के चलिए कि गेस्टेड ऑफिसर होना ये हमें ऐसे तो मतलब कोई हल्की फुल्की चीज़ लगती है, लेकिन ऐसा ये है नहीं। ग्रुप बी गेस्टेड होने से ये नहीं होता कि ये मतलब ग्रुप ए में नहीं है तो ये मतलब उनका ओहदा कोई कम हो गया, नहीं भाई, पावर उनके पास बहुत होती है। और ये ऐसा नहीं कि कोई मतलब इंडिपेंडेंट ऑफिस में जब ये ऑफिसर्स पोस्टेड होते हैं तो ये इनके मतलब जो प्रेसिडेंशियल पावर्स हैं वही उन्हीं को ये एक्सरसाइज करते हैं। तो आप मान कर चलिए कि ये, ये एक हिसाब से देखा जाए तो ये एक बहुत शानदार जॉब है, क्योंकि आप ग्रुप बी और गैजेटेड, गैजेटेड होना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। तो आप ये मान के चलिए, अगर आप इंडिविजुअल ऑफिस में, इंडिपेंडेंट ऑफिसेज में है ना, तब तो आप ये समझिए कि आप उसी हेड ऑफ ऑफिस हैं और आप उसी ऑफिस के सर्वेसर्वा हैं, जो आप करना चाहते हैं वही होगा। और देखिए काम क्या होता है, देखिए काम बहुत ही मतलब डाइवर्स है। आप कभी एडमिनिस्ट्रेशन देखेंगे, अगर आप इंडिपेंडेंट ऑफिस में तो, तो देखिए आपको सब कुछ ही देखना है, ऐसा नहीं है कि आपको कोई एक सिंपल चीज़ देखनी है। लेकिन अगर आप किसी डायरेक्टरेट में या कहीं है तो फिर आपको हो सकता है आपको एडमिनिस्ट्रेशन का इंचार्ज बना दिया जाए, आपको लैंड्स का इंचार्ज बना दिया जाए, आपको स्टेट्स का इंचार्ज है, तो फिर वहाँ पे आपकी वेरी करती है। लेकिन बाय then अगर हम नाम जाएँ तो फिर ये सीधी बात है कि डिफेंस स्टेट ऑफिसर, मतलब आप ये समझिए कि कई सारे बड़े-बड़े जो डिफेंस स्टेट ऑफिसर्स के सर्कल होते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि कई बार अगर ऑफिसर नहीं है तो और अगर उस ऑफिस में ए डी ओज़ की मतलब प्रेजेंस है, पोस्ट है वहाँ पर, तो डी ओज़ के एब्सेंस में फिर यही लोग ही डी ओ का काम करते हैं। और सबसे बढ़िया बात यह है कि अगर हम इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें कि मिनिमम क्या चाहिए, देखिए अगर आप एस डी ओ टू लगते हो, एस डी ओ टू लगते हो तो लंबे समय के इंतज़ार के बाद, अब ये तो पता नहीं कितना इंतज़ार, लेकिन आप मान के चलिए कि पच्चीस, पच्चीस तीस साल की सर्विस के बाद ही आप लगोगे। कुछ लोगों की किस्मत अगर तेज़ रही तो पहले बन सकते हैं, बाकी आप ये मान के चलिए क्योंकि आपको मिनिमम दस साल तो एस डी ओ वन बनने में ही लगते हैं। और उसके बाद भी क्या होता है क्योंकि डायरेक्ट एस डी ओ वन पर भी भर्ती होती है और डायरेक्ट ए डी ओ पर भी भर्ती होती है तो फ़िलहाल तो जो चांसेस हैं वो काफ़ी स्लिम ट्रिम है एस डी ओ टू को ए डी ओ बनने में। लेकिन चांसेस तो हैं, इसमें कोई दौरान नहीं है। अगर आप direct S D O two लगते हो और अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तभी आप बन सकते हो। आप ऐसा नहीं कि आप I T I basis पे लग गए हो तो भी आप ए डी ओ बन सकते हो, नहीं, आपको मिनिमम डिप्लोमा चाहिए ही चाहिए है। अब देखिए ए डी ओ की रैंक तक पहुँचने के तीन तरीके हैं। सबसे पहला कि आप अगर आप एस डी ओ टू लगे हो और एस डी ओ टू से आप प्रमोट हो होकर आप ए डी ओ बन जाओगे। दूसरा तरीका है कि आप एस डी ओ वन बन जाओ। एस डी ओ वन बनने के बाद होगा क्या कि आपका अगर वैकेंसीज होंगी तो आपका क्या है कि आपका सिलेक्शन जल्दी हो जाएगा। देखिए क्या है कि अभी जो हमारे डिपार्टमेंट में जो लास्ट 2010 बैच के जो एस डी ओ वन आए थे वो 2015 में ही पाँच साल की सर्विस के बाद ही ग्रुप बी गेस्टेड ऑफिसर बन गए। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, ऐसे बहुत ही रेयर डिपार्टमेंट है जहाँ पे ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो आप मान के चलिए ये दूसरा तरीका है। तीसरा तरीका है आप डायरेक्टली ही यूपीएससी के थ्रू आ जाए। देखिए अभी रिक्रूटमेंट जैसे मैंने आपको बताया कि यूपीएससी ने की है ए के लिए, तो उसमें क्या है कि पाँच या छः लोग हैं जो डायरेक्टली रिक्रूट होंगे। अब देखिए यहाँ पे यूपीएससी कराती है तो उसमें एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है और इंटरव्यू कराती है। तो यहाँ पे जो कैंडिडेट जिन्होंने सिविल इंजीनियरिंग में कोर्स कर रखा होता है तो वो लोग एलिजिबल होते हैं, बीटेक कर रखा होता है जिन्हें। एस डी ओ वन और ए डी ओ के लिए आपको मिनिमम बीटेक चाहिए ही है, इसमें कोई डिप्लोमा वाला नहीं अप्लाई कर सकता। अब देखिए बात करते हैं सैलरी की। सैलरी बहुत ठीक ठाक है यार, मतलब इसमें ये नहीं कह सकते कि सैलरी कम है। देखिए आप लेवल सेवन के फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे पर जाते हैं और फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे आप जानते हैं कि अगर आप सिटी टू सिटी वेरी करती है तो आपकी मिनिमम, अगर आप किसी भी सिटी में हो, जेड सिटी में तो आपकी मिनिमम सिक्सटी थ्री इन हैंड आएगी है, और अगर आप एक्स सिटी में हो तो आपकी मिनिमम सेवेंटी सेवेंटी टू जो इनिशियल स्टेज है वहाँ पर आपको इतनी सैलरी मिलेगी ही मिलेगी। सबसे बड़ी बात होती है भाई साहब, इसमें क्या होता है आपको अपना जहाँ भी ऑफिस होगा आपका, आपको अपने ऑफिस के अंदर अपना अलग से एक कैबिन मिलेगा। कैबिन नहीं मतलब एक रूम ही होता है बड़ा सा, ऐसा नहीं कि मतलब कोई छोटी सी जगह नहीं, एक अपना प्रॉपर अपना ऑफिस होता है और अपनी खुद के नाम का Assistant Defence Estates Officer का स्टाम्प भी आपका होता है। और देखिए अगर इसमें हम बात कर लें कि इसमें प्रमोशन कैसे हैं, देखिए यार प्रमोशन अच्छे ही हैं, मतलब ये कह सकता हूँ कि अगर आपने जल्दी बन जाते हो ना ए डी ओज़, अगर आप डायरेक्टली ए डी ओ आते हो तो फिर आपके देखिए प्रमोशन के बहुत अच्छे एवेन्यूज़ हैं। और अगर आप एस डी ओ वन से लगते हो और अगर आप मतलब पंद्रह साल की सर्विस के बाद भी अगर आप ए डी ओ लगते हो तब भी आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि मतलब प्रमोशन में कोई ख़ास मतलब बुरे हैं, बहुत अच्छे प्रमोशन हैं as compare to any other service. देखिए क्योंकि Assistant Defence Estates Officer का जो नेक्स्ट प्रमोशन है वो डायरेक्टली ही डिफेंस स्टेट ऑफिसर पे, डी ओ पे।
और डीओ क्या है, जो डीओ होता है वो एक लेवल टेन का चौवन सौ ग्रेड पे का ऑफिसर है। तो आप ये मान के चलिए कि जब आप एडीओ से जो आपका नेक्स्ट प्रमोशन इस अभी है वो आपका डायरेक्ट डीओ पे है, डिफेंस स्टेट ऑफिसर, जो कि एक लेवल टेन की जॉब है और एक आईएएस के इक्विवेलेंट जॉब होती है। तो अब आप यहाँ से उसकी अहमियत समझ सकते हैं। जो यूपीएससी के थ्रू आते हैं वो सारे बंदे डायरेक्टली डिफेंस मतलब वो इनिशियली उनको डिफेंस स्टेट ऑफिसर का चार्ज नहीं मिलता है, उन लोगों को भी पहले सी ओज बनाते हैं, उसके बाद चार पाँच साल की सर्विस के बाद ही उनको डिफेंस स्टेट ऑफिसर बनाते हैं। और अगर जैसे हम जैसे कमांड्स में होते हैं तो कमांड्स में आप देख के चलिए कि आपके जो प्रमोशन होंगे वो ऐसे होंगे कि शुरुआत में आप जो आपका एडीओ से नेक्स्ट प्रमोशन होगा वो आपका असिस्टेंट डायरेक्टर, दूसरा प्रमोशन होगा जॉइंट डिप्टी डायरेक्टर और तीसरा प्रमोशन होगा जॉइंट डायरेक्टर। तो आपको मैं कह रहा हूँ कि अगर आप लोग इसको ठीक ठाक एज में अगर आप directly assistant defence staff officer से ज्वाइन करते हो, आपकी सर्विस बढ़िया रहती। तो देखिए लिखा नहीं है, लेकिन आप मान के चलिए कि आप लोग डायरेक्टर रैंक तक भी पहुँच सकते हो, इसमें कोई दो राय है नहीं, लेकिन पहुँच सकते हो ये नहीं। और हाँ, ये तो एक आप लोग जॉइंट डायरेक्टर तो आराम से जाओगे, इसमें भी कोई दौरा है नहीं। मतलब आप सेवेंटी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे तक तो आराम से ही जाओगे, कोई नहीं आपको रोकने वाला। तो मेरे हिसाब से जो लोग भी इस डिपार्टमेंट में आने वाले हैं और ए बनने वाले हैं तो उनके लिए ये best one of the best opportunity है। आप किसी स्टेट गवर्नमेंट में भी अगर आप जाओगे तो आपको इतने अच्छे प्रमोशंस नहीं मिलेंगे। तो आशा करता हूँ आप लोगों को मतलब मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आएगा then do like share and subscribe. जय हिंद।